Hello everyone, welcome back to shape up your life. तो मैंने कहा चलिए आज कुछ बातचीत कर लेते हैं, और मेरा बातचीत करने का मन तभी करता है जब मुझे आपके साथ कुछ शेयर करना होता है। एक्चुअली जब हम किसी को प्यार करते हैं और अगर उसमें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होने लगे तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कुछ चीज़ों को क्लियर करने के लिए, ताकि वो रिश्ते हमेशा स्ट्रांग बने रहें। पिछले चार साल से मैं यूट्यूब पे हूँ और कितनी दिलचस्पी के साथ आप मेरी वीडियोस को देखते हैं ये आपके कमेंट्स से मुझे पता चल जाता है। और बहुत खुशी की बात है कि मेरे चैनल पे एक परसेंट भी नेगेटिव कमेंट्स नहीं होते हैं। अगर मेरी वीडियोस में कुछ भी ऐसा होता है जो किसी को अच्छा नहीं लगता तो आप लोग मुझे क्रिटिसाइज़ भी बहुत ही पॉजिटिव वे में करते हो। तो उस तरह से जब आप लोग क्रिटिसाइज़ करते हो तो मेरा भी आपकी उस बात से एग्री होने का पूरा पूरा दिल करता है। तो भी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये सब बातें क्यों कर रही हूँ। मेरी प्रीवियस वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ अपनी एक दिन की डिटॉक्स डाइट शेयर की, तो अक्सर मैं अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर लेती हूँ जब भी मुझे अपना स्टमक थोड़ा अपसेट लगता है। और उसी वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था जैस्मिन का एक दिन का diet plan. मैंने आपको बताया था कि जैस्मिन आजकल किस तरह की डाइट फॉलो कर रही है अपने वेट को लूज़ करने के लिए, लेकिन काफ़ी लोगों को वो diet plan इतना पसंद नहीं आया क्योंकि उन्होंने खुद देखा है कि मैंने खुद कभी किसी diet plan को फॉलो नहीं किया। तो वो लोग हैरान हो रहे थे कि फिर जैस्मिन को मैंने कैसे अलाउ किया किसी भी ऐसे diet plan को फॉलो करने के लिए जिसमें दाल, राइस, सब्जी, रोटी मिसिंग है या फिर बहुत ही कम रेशो में दी जाती है। आप लोग जैस्मिन को बहुत प्यार करते हैं, उसकी बहुत केयर करते हैं, आप हम सबके साथ बहुत अटैच्ड हैं। अगर आप लोग वरी हैं उसकी डाइट को लेकर कि ग्रोइंग एज में उसको इस तरह की डाइट नहीं लेनी चाहिए, उसे सब कुछ खाना चाहिए, तो आप ये सोचिए कि मैं तो उसकी माँ हूँ, क्या मैं उस चीज़ के लिए वरीड नहीं होंगी? सेम ऐसा ही कुछ रिएक्शन था जब पहले वीक का diet plan जैस्मिन ने मेरे हाथ में दिया। चलिए ये सब तो बात की बातें हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप थोड़े बहुत ओवरवेट भी हैं लेकिन अपने कामकाज को लेकर आप काफ़ी एक्टिव रहते हैं, दिन भर आप लेज़ी नहीं होते हैं, अपनी लुक को लेकर भी आप सेटिस्फाई हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे हैं बहुत अच्छे हैं। जब मैं ये कहती हूँ कि वेट लूज़ करने के लिए कभी किसी diet plan की ज़रूरत ही नहीं होती, तो फिर जैस्मिन एक diet plan फॉलो क्यों कर रही है? देखिए, आप जिस एज में हैं, मैं जिस एज में हूँ, हम लोग बहुत ही मेच्योर बिहेव करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं चीज़ों को, पेशेंस रखते हैं, जिस चीज़ को जितना वक्त देना चाहिए हम देने के लिए तैयार होते हैं। लेकिन क्या बच्चे सेम वैसा ही सोच सकते हैं जैसा हम लोग सोचते हैं? क्या उनमें उतनी पेशेंस होती है? तो सेम यहाँ पे जैस्मिन का भी वही था। डेस्परेटली वो एक diet plan चाहती थी, इसीलिए हम दोनों ने डिस्कस करके ये डिसीजन लिया। मैंने हमेशा आपको बोला है कि मैंने रुजुता दिवेकर की डाइट को फॉलो किया, ईटिंग पैटर्न को चेंज किया और उसे अपना लाइफस्टाइल बनाया। धीरे धीरे मेरा वेट लूज हुआ, लेकिन वो जो वेट गया वो वापस कभी नहीं आया। तो यही चीज़ अक्सर मैं जैस्मिन को समझाया करती थी और जैसा मैंने कहा सेम उसने एक दो बार फॉलो करने की कोशिश भी की, लेकिन वही बात जो मैं आपको कह रही हूँ कि बच्चों में उतनी पेशेंस नहीं होती है। वो एक दो वीक फॉलो करती, लेकिन जब वेइंग मशीन पे वो खड़ी होती, वेट में कुछ बदलाव उसे नज़र नहीं आता, फिर वो डीमोटिवेट हो जाती। उसे लगा कि नहीं मम्मा मुझे एक बार तो एक diet plan चाहिए है ताकि मैं एक बार अपना टेन के जी के अराउंड वेट लूज़ कर लूँ, उसके बाद जैसे आप बोलोगे, जैसा लाइफ आप फॉलो करने के लिए बोलोगे, जैसा ईटिंग पैटर्न आप फॉलो करने के लिए बोलोगे मैं करने को तैयार हो जाऊँगी। खैर उसने ज़िद की तो फोर्स मैंने अपने बच्चों को कभी किसी चीज़ के लिए नहीं किया। मुझे लगा कि प्रोफेशनल डाइटिशियन से कंसल्ट करने में दिक्कत क्या है, क्या हर्ज है। उन लोगों ने हमसे ज़्यादा पढ़ाई की, उन लोगों को इन चीज़ों के बारे में हमसे ज़्यादा नॉलेज है। तो चलिए, जैस्मिन ने जैसे ही डाइटिशियन को कंसल्ट किया और उस डाइटिशियन ने जैस्मिन से तकरीबन डेढ़ घंटा बात की, उसके लाइफस्टाइल के बारे में जाना, दिन भर वो कैसी एक्टिविटी करती है, खाने में क्या क्या खाती है, किन किन चीज़ों को लेकर उसे क्रेविंग होती है, कितनी बार वो जंक खाती है, कितनी बार वो आउटिंग पे जाती है। तो ईच एंड एवरी एस्पेक्ट पे उन दोनों ने आपस में बात की और जैस्मिन ने बहुत ही क्लियरली उन्हें हर चीज़ एक्सप्लेन की। लेकिन जब फर्स्ट diet plan जैस्मिन के पास आया तो मैं बहुत शौक थी। मुझे बिल्कुल मन नहीं कर रहा था कि इस तरह की डाइट मैं जैस्मिन को बना के दूँ। खैर एक वीक दो वीक मैंने उसे इस तरह की डाइट दी, लेकिन फिर मुझे फील हुआ कि हम सब लोग सब कुछ खा रहे हैं, दाल रोटी सब्ज़ी हम सब खा रहे हैं, लेकिन जैस्मिन कुछ चीज़ों को स्किप करती जा रही है। फिर मेरा मन नहीं माना। जैस्मिन से डिस्कस करके मैंने एक बार डाइटिशियन को कॉल किया। मैंने उन्हें पूछा कि आप किस बेसिस पे जैस्मिन को इस तरह की डाइट देना प्रेफर कर रहे हो। मैंने उन्हें बोला कि मैं आपको किसी भी पॉइंट से जज नहीं कर रही हूँ, लेकिन थोड़ी बहुत नॉलेज मुझे भी है, तो मैं जानना चाहती हूँ कि ये डाइट आप जैस्मिन को कब तक दोगे, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जैस्मिन डेली वही डाइट कंज्यूम करे जो हम हमेशा खा सकते हैं, क्योंकि इस तरह की डाइट को हम अपना लाइफ नहीं बना सकते। तब उन्होंने मुझे वही चीज़ एक्सप्लेन की जो कुछ हद तक मेरे माइंड में भी आ चुकी थी, क्योंकि जैस्मिन का मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो है, इसी वजह से उसे बार बार वेट गेन की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो वो चाहते थे कि जैस्मिन को एक ऐसा diet plan दिया जाए जिससे उसका मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाए। ये बात तो मैं भी जानती हूँ कि जब हमें मेटाबॉलिज्म को फास्ट करना होता है तो दिन भर में हमें बहुत ही छोटे छोटे बट फ्रीक्वेंटली मील्स कंज्यूम करने होते हैं, ताकि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम कंटिन्यूसली काम करता रहे। और मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने के इस प्रोसेस में अपने सिस्टम को कोई भी ऐसी चीज़ बार बार नहीं देनी होती जिसे डाइजेस्ट करने में ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो। पहले एक दो हफ्तों में उन्होंने जैस्मिन का वाटर वेट चेक करने के लिए उसे बहुत ही नॉर्मल डाइट दी, कार्ब्स बिल्कुल कम दिए, और उन्होंने मुझे ये भी बताया कि आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, जैस्मिन को हम जो भी डाइट दे रहे हैं उससे उसका वेट हमेशा के लिए जाएगा। धीरे धीरे डेढ़ दो महीने के बाद हम नॉर्मल डाइट पे उसको ले आएंगे, हम उसे पोर्शन कंट्रोल करना सिखाएंगे, क्योंकि अभी जो वो डाइट दे रहे हैं उसमें पोर्शन कंट्रोल बिल्कुल नहीं है। वो जितना चाहे उतना खा सकती है, लेकिन उसे कहा गया है कि तुमने अपने पेट को 80 टू 90 परसेंट फिल करना है। अभी जैस्मिन को डाइट फॉलो करते हुए कम से कम डेढ़ महीना हो गया है, तो अभी पंद्रह दिन और बाकी हैं। उसके बाद उन्होंने खुद कहा है कि हम जैस्मिन को नॉर्मल जो दाल राइस आप लोग खाते हैं, सब्जी रोटी जो खाते हैं, सेम वैसी ही डाइट जैस्मिन कंज्यूम करेगी, लेकिन हम उसे बताएंगे कि उसे कब और कैसे खाना है, ताकि उस चीज़ को वो अपना लाइफस्टाइल बना सके और दोबारा कभी उसे वेट गेन की प्रॉब्लम फेस ही ना करनी पड़े। तो बात वही है कि जो चीज़ें हम कई बार बच्चों को सारी उम्र समझाते रहते हैं उन्हें वो समझ में नहीं आती, लेकिन जब कोई बाहर का आदमी वही सेम चीज़ कहता है तो बच्चे जल्दी समझ आते हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसके समझाने से समझ में आया, बात समझ में आ गई वही बड़ी बात है। तो देखिए, डाइट प्लान्स कई तरह के होते हैं। डाइटिशियंस जो होते हैं उन्होंने इस चीज़ की पढ़ाई कर रखी होती, तो हम किसी भी डाइटिशियन को जज नहीं कर सकते। और डाइटिशियन से बात करके मुझे काफ़ी सेटिस्फेक्शन भी हुई, क्योंकि उन्होंने खुद कहा कि हर पर्सन डिफरेंट होता है, उसकी डिफरेंट हेल्थ इश्यूज होते हैं, डिफरेंट हाइट होती है, डिफरेंट वेट होता है, डिफरेंट मेटाबॉलिज्म होता है। जैस्मिन को जो भी डाइट दी जा रही है कस्टमाइज्ड डाइट है जो उसकी बॉडी टाइप के लिए सूटेबल भी है। जैस्मिन को दिन भर में आठ बार खाना होता है, यानी कि छोटे छोटे बट फ्रीक्वेंटली मील्स, ताकि उसका मेटाबॉलिज्म फास्ट हो सके। जैसे कि लस्सी हो गया, कभी ग्रीन टी, कभी सैलेड, कभी फ्रूट, कभी कोई चना चाट, और उसकी डाइट में सब कुछ अवेलेबल होता है। ऐसा नहीं है कि कार्बोहाइड्रेट्स बिल्कुल स्किप किया गया है, प्रोटीन बिल्कुल स्किप किया गया है। कोई दिन तो फुल ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स होता है, कोई दिन फुल ऑफ प्रोटीन होता है, किसी दिन सिर्फ फ्रूट एंड सैलड, लस्सी का इंटेक ज़्यादा होता है। मतलब हम जो डाइट खाते हैं, हाँ वो थोड़ी बैलेंस डाइट होती है, उसमें डेली कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, डेली प्रोटीन होती है, डेली सैलड होता है, डेली फ्रूट होता है। बट ऐसी डाइट देने का उनका भी कोई रीज़न होगा। जब जैस्मिन ने ये डिसाइड कर लिया कि मुझे तीन चार महीने के अंदर अंदर अपना काफ़ी वेट रिड्यूस करना है, तो जैसा उसने कहा कि मुझे डाइटिशियन से कंसल्ट करना है, तो उसे कंसल्ट करवाया गया। अब उसको रिजल्ट भी अच्छे मिल रहे हैं, वो काफ़ी लाइट भी फील कर रही है। बट ऐसा नहीं है कि मैं अब आपसे ये कह रही हूँ कि आप अपने पोर्शन कंट्रोल में खाना छोड़कर इस तरह की डाइट प्लान्स के पीछे भाग जाइए। कोई भी चीज़ कितनी गलत है, कितनी सही है, आप पे क्या सूट करता है उस पर डिपेंड करती है। हाँ, मुझे कोई पर्सनली कहे इस diet plan को फॉलो करने के लिए रोज़ रोज़, तो शायद मैं नहीं कर पाऊंगी। हाँ, कभी कभार मुझे करना पड़े तो ठीक है, क्योंकि हमें डेली दाल खाने की आदत है, डेली सब्जी खाने की आदत है। बट ठीक है, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। अभी तो उसे रिजल्ट दिख रहे हैं। डाइटिशियन रुचिता दिवेकर ने जो हमें सिखाया है उससे बेस्ट शायद कुछ नहीं हो सकता, ऐसा मुझे लगता है। बीच बीच में जब भी मुझे कुछ लगता है कि जैस्मिन को एक नॉर्मल खाना खाने की क्रेविंग हो रही है, तो मैं उसे दे देती हूँ। बाद में नेक्स्ट मील पे फिर हम थोड़ा बैलेंस कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ घबराने की बात नहीं है। वैसे तो diet plan हमारे घर में पहली बार फॉलो किया जा रहा है, देखते हैं रिजल्ट कैसा आता है। लेकिन आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ, आप हैं, जैस्मिन को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
I know कि आप लोग वरिड रहते हो मेरे बारे में because you know you follow us for a long time and आप नहीं चाहते कि कोई भी प्रॉब्लम uh, हो इस डाइट की वजह से। बट I think मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट और बहुत ज़्यादा खुश फील कर रही हूँ आफ्टर this diet. अभी रिसेंटली कल ही मैं अपने फ्रेंड के बर्थडे पार्टी पे गई and I wore a dress. तो मैंने जब अपने आप को मिरर में देखा तो मुझे इतना ज़्यादा हैप्पी और कॉन्फिडेंट फील हुआ खुद को ऐसे देख के कि मैं अपनी बॉडी में एक भी चीज़ पॉइंट आउट नहीं कर पाई कि यार ये अच्छा नहीं लग रहा या वो अच्छा नहीं लग रहा। मतलब मैं इतना अच्छा फील कर रही थी। और ऐसा नहीं कि मेरी एनर्जी लो रहती है या मैं स्टार्व करती हूँ या मुझे बहुत भूख लगती है ऐसा खाना है। वो मेरे आठ मील हैं दिन में। आठ meal is a very big thing और मैं प्रॉपरली सब कुछ खाती पीती हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है कि मुझे स्टार्विंग होती है बिल्कुल भी। और बल्कि उन्होंने मुझे बोला भी था कि अगर आपको बीच में कभी स्टार्विंग हो भी तो आप नट्स वगैरह खा सकते हो बीच में, क्योंकि आपने अपने आप को बिल्कुल भी स्टार्व नहीं करना है। जितनी भी वीडियोस देखी उसमें आपने एक दिन का diet plan देखा है, बट अगर आप पूरे वीक का देखें तो आपको पता लगेगा कि मैं सब कुछ कंज्यूम करती हूँ। मैं प्रोटीन्स, कार्ब्स, मैं मेरे को वो एग भी देते हैं, चिकन भी देते हैं, मुझे हफ्ते में चीट मील भी मिलता है, तो मैं सब कुछ ले रही हूँ। It's not just जो आप देख रहे हो कि हाँ कोकोनट वाटर हो गया या लेमन वाटर हो गया या फिर सैलड हो गया या रायता हो गया, वो किसी दिन होता है कि भाई balance it throughout the week, कि किसी किसी दिन हमने ज़्यादा खा लिया है तो हम नेक्स्ट डे बैलेंस कर लेते हैं उस चीज़ को। This diet is completely good. ऐसा कुछ नहीं क्रैश डाइट है, मैं अपने आप को you know harm करूँगी किसी वे से। वो एक अच्छी डाइटिशियन है, वो बहुत नॉलेजेबल है इन सब चीज़ों में और बहुत साल से वो ये काम कर रहे हैं। तो I don't think कि आपको या हमें उन्हें जज करना चाहिए कि वो सही चीज़ प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। उन्होंने मुझसे एक डेढ़ घंटा बैठ के बात की, I am sure मम्मा ने आपको बताया भी होगा ये कि उन्होंने मुझसे बहुत लंबी डिस्कशन की थी before we started this journey, और उन्होंने बहुत सारी पर्सनल चीज़ें मुझसे पूछी ताकि वो एक कस्टमाइज डाइट मेरे लिए बना सकें जो मेरी बॉडी के लिए कम्प्लीटली फिट हो। और हर हफ्ते वो मुझे कॉल भी करते हैं कि मेरा हफ्ता कैसा रहा, और मुझे पूछते भी हैं कि अगर मुझे कुछ चेंज करना है तो क्या मैं कुछ इंक्लूड करना चाहती हूँ, तो वो उन सब चीज़ों को बीच में इंक्लूड करते हैं। अगर मुझे लगता है कि यार मुझे राइस थोड़े ज़्यादा खाने हैं या मुझे रोटी थोड़ी ज़्यादा खानी है, तो वो उस हिसाब से मेरी डाइट कस्टमाइज़ कर देते हैं। जो जर्नी मैं कर रही हूँ और मुझे जो रिजल्ट्स मिल रहे हैं उससे मैं अपने आप को मिरर में देखती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं कितनी अच्छी लग रही हूँ, और अभी भी बहुत सारा टाइम पड़ा है और and I think I look even better in some more time. बात सिर्फ लुक्स की नहीं है, इसमें हेल्थ इश्यूज़ भी बहुत होते हैं। अगर आपका वेट थोड़ा ज़्यादा होता है तो आपको फर्दर जाके थायराइड या ऐसे इश्यूज़, डायबिटीज़ और ये सब इश्यूज़ आ सकते हैं। सो I don't want कि मुझे वैसा कोई भी इशू आए। आज तक हमारी फैमिली में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है ऐसी, एंड I wouldn't want कि मुझे भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो। It's for my self. मेरा सेल्फ कॉन्फिडेंस बीच में बहुत ज़्यादा डाउन हो गया था just because I was feeling very body conscious. Also मैं पहले बहुत लेज़ी भी फील करती थी कि मेरा, क्योंकि वेट की वजह से कब मन नहीं करता था कुछ भी करने का, ऊपर नीचे जाने का, तो किसी को बोल देना कि यार चल तू ये कर दे, चल तू वो कर दे, तो मेरा खुद का मन नहीं करता करने का। बट अब मैं एक्टिवली ऊपर नीचे अपने आप चली जाती हूँ, मैं किसी को कुछ बोलती भी नहीं क्योंकि मेरा उससे थोड़ा हिलना जुलना भी हो जाता है। मेरी बॉडी बहुत ही एक्टिव और लाइट फील कर रही है।
और एवरी वीक उसका वेट चेक किया जाता है ताकि आइडिया लगाया जा सके कि कौन सी डाइट से कितना वेट लूज़ हो रहा है। जब भी हम कुछ नया ट्राई करते हैं तो हम कुछ नया सीखते भी हैं। अगर मैं जैस्मिन को खुद से कोई diet plan बना के देती और वो उस पर काम करता लेकिन उसकी हेल्थ को कोई हार्म हो जाता, तो मुझे हमेशा रिग्रेट रहता कि मुझे खुद से जैस्मिन को कोई diet plan नहीं देना चाहिए था। लेकिन हमने प्रोफेशनल डाइटिशियन को कंसल्ट किया है तो ये बात मुझे अच्छी लगी कि वेट धीरे धीरे जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहता है। एक महीने में आपने दस किलो लूज़ किया, आठ किलो लूज़ किया, अगले दो महीनों में आपने पंद्रह किलो बढ़ा लिया, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। और मैं आपसे भी यही कहूँगी कि पेशेंस रखिए, पोर्शन कंट्रोल के साथ टाइम को वॉच करते हुए धीरे धीरे अपने ईटिंग पैटर्न को चेंज करते हुए अपने वेट को रिड्यूस कीजिए, अपने आप को फिट रखिए, क्योंकि हर बॉडी टाइप डिफरेंट होता है, सबका मेटाबॉलिक रेट डिफरेंट होता है, कि एक्टिविटीज़ डिफरेंट होती हैं, सबका लाइफस्टाइल डिफरेंट होता है। तो डिफरेंट तरह की डाइट ही उन्हें चाहिए होती है। ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम करने का मतलब सिर्फ उसी जगह पे होता है जहाँ आप ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं। जैस्मिन की ज़्यादा सिटिंग होती है, वो बैठ के अपनी पढ़ाई करती है, वो ज़्यादा एक्टिविटी करती नहीं है। बट डोंट वरी, हम पूरी लाइफ इस diet plan को फॉलो नहीं करने वाले हैं। एक बार उसका थोड़ा सा वेट रिड्यूस हो जाए तो वापस से उसे वही रूटीन डाइट दी जाएगी। अब मुझे नहीं पता कि जो भी बातें मैंने आपको कही हैं वो आपको सेटिस्फाई कर पाएंगी या नहीं, लेकिन मैं इतना ही कहूँगी कि हमें रिजल्ट देखने के लिए थोड़ा वेट ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.